हेलो एवरीवन, आज हम BSc BA final year की बुक रियल एनालिसिस का फर्स्ट चैप्टर riemann इंटीग्रल पढ़ेंगे। riemann इंटीग्रल हमारे पास एक टर्म यूज़ हो रही है इंटीग्रल। इंटीग्रल हम सबने पढ़ रखा है। इंटीग्रल का यूज़ कहाँ होता है? इंटीग्रल हमारे पास यूज़ होता है एरिया इवेल्युएट करने के लिए अंडर अ गिवन कर्व। एक कर्व गिवन होती है और हमें उसके अंडर एरिया फाइंड करना होता है, तो हम इंटीग्रल का यूज़ करते हैं, ठीक है। तो फिर ये टर्म riemann इंटीग्रल क्या है? अब जब आप इंटीग्रल फाइंड करते हो किसी फंक्शन का, तो फंक्शन आपके पास कैसा होता है? कॉन्टिन्यूस फंक्शन होता है, ठीक है। लेकिन कई बार क्या होता है, आपके पास फंक्शन कॉन्टिन्यूस ना होकर डिसकॉन्टिन्यूस हो जाता है। तो riemann इंटीग्रल ऐसे फंक्शंस के लिए भी काम करता है जो डिसकॉन्टिन्यूस हो जाए, ठीक है। अब riemann इंटीग्रल में आपके पास सबसे पहली चीज़ आती है पार्टीशन। पार्टीशन क्या होती है? आपके पास कोई भी क्लोज्ड इंटरवल गिवन होगा, I is equals to A B be a finite closed interval. Partition क्या है कि आपको इस क्लोज्ड इंटरवल को आपको ब्रेक करना है किसी ऑर्डर्ड सेट में, किसी फाइनाइट सेट में x naught x one x n, ठीक है। इस क्लोज्ड इंटरवल को हमने ब्रेक कर दिया, a is equal to x naught x one x two x n minus one x n is equal to b. तो आप इसको ब्रेक कर दोगे तो ये जो पॉइंट्स होंगे ना x naught x one x two x n, ये क्या होंगे, इसकी पार्टीशन हो जाएगी, ठीक है। पार्टीशन में दैट इज पी। आप यहाँ से इसके इंटरवल्स भी बना सकते हो, x naught to x one is interval, x one to x two एक इंटरवल, एक्स आर ये जनरल हमने बीच में से उठा लिया, x r minus one to x r, और एनथ इंटरवल बन गया x n minus one to x n, ठीक है। और अगर इन सारे इंटरवल्स की आप यूनियन करते हो तो आपको क्या मिलता है, क्लोज्ड इंटरवल ए बी मिलता है। फॉर एग्जाम्पल आपके पास क्लोज्ड इंटरवल गिवन है, क्लोज्ड इंटरवल 0 टू 2, आपको इसकी पार्टीशन करनी है, मीन्स आपको इसके बीच के जितने पॉइंट आएंगे ना उसको ब्रेक करना है। ये 0 पड़ा है, ये 2 पड़ा है। अब देखो ऐसा तो है नहीं कि इसके बीच में सिर्फ फाइनाइट पॉइंट ही आएंगे, मान लो यहाँ पे 0.5 आ गया, देन 1, देन 1.5, ठीक है। आप क्या लिख सकते हो, तो 0, 0.5, 1, 1.5, 2, यानी कि इस क्लोज्ड इंटरवल 0 टू 2 को आपने ब्रेक कर दिया तो ये पार्टीशन बन गई। मीन्स एक इंटरवल आई वन क्या बन गया, 0 टू 0.5, दूसरा इंटरवल आई टू क्या बन गया, 0.5 टू 1, तीसरा इंटरवल आई थ्री क्या बन गया आपके पास, 1.5 टू 2 बन गया, ठीक है। लेकिन क्या आप सिर्फ इसी तरह से इसको ब्रेक कर सकते हो? आपके पास क्या है, 0 से लेके 2 तक ब्रेक करना है, तो आप तो इसको ऐसे भी ब्रेक कर सकते हो, 0 से लेके 0.3, देन 0.9, ठीक है, 1.2, 1.5, 1.9, कैसे मर्जी ब्रेक कर सकते हैं इसको, ठीक है। तो यानी कि एक इंटरवल को आप इनफाइनाइट पार्टीशंस में ब्रेक कर सकते हो। वो आपकी चॉइस है कि आप उसको किस हिसाब से ब्रेक कर रहे हो। तो इसी तरह क्या होता है कि किसी भी इंटरवल के पास इनफाइनाइट नंबर ऑफ़ पार्टीशन हो सकती है, ठीक है? इनफाइनाइट नंबर ऑफ़ पार्टीशंस और इनकी फैमिली को आप डिनोट करोगे पी ऑफ़ ए बी से। अब बात आती है नॉर्म की। नॉर्म क्या होता है? जब आप किसी इंटरवल को ब्रेक करते हो पार्टीशंस में तो ये आपके पास जो सब इंटरवल्स बनते हैं, ये I one ये आई टू ये I three, इनमें से आपको सबसे मैक्सिमम लेंथ वाला देखना होता है। लेंथ क्या होगी, यानी कि अगर इसको ए मानो, इसको बी मानो, तो B minus A is length of this interval, ठीक है। तो आपको क्या करना है, अब इन इंट, सब इंटरवल्स में से वो इंटरवल देखना है जिसकी लेंथ मैक्सिमम है, जिसका डिस्टेंस सबसे ज़्यादा है। तो जो सबसे ज़्यादा वाला आपके पास लेंथ वाला इंटरवल होगा वो आपके पास क्या बन जाएगा, नॉर्म बन जाएगा। फॉर एग्जाम्पल अगर R th sub interval X R minus one to X R है तो इसकी लेंथ को आप किससे डिनोट करोगे, डेल्टा आर से। डेल्टा आर मीन्स क्या हो जाएगा, X R minus X R minus one आपके पास बन जाएगा, ठीक है। जैसे इसने दिखा भी रखा है, ये इंटरवल ए है, ये इंटरवल, इंटरवल है ए बी, इसको ब्रेक किया पार्टीशन में X one X two X R minus one X R X N minus one X N, ठीक है। फर्स्ट इंटरवल की लेंथ कितनी बनेगी, X one minus X naught, that is delta one से डिनोट कर रखा है, ठीक है। X two minus X one that is delta two. अब इन सारे इंटरवल्स में जिनकी लेंथ सबसे मैक्सिमम होगी, जिस इंटरवल की लेंथ सबसे मैक्सिमम होगी वो बन जाएगी नॉर्म, ठीक है। और नॉर्म का सिंबल है ये वाला, नॉर्म को इससे डिनोट करते हैं तो आपके पास वो चली जाएगी, नॉर्म बन जाएगी, ठीक है। बस आपको ये देखना होता है कि किसकी सबसे ज़्यादा मैक्सिमम लेंथ है तो वो नॉर्म बन जाएगी। फिर बात आती है रिफाइनमेंट की। रिफाइनमेंट क्या होता है, किसी पार्टीशन के अंदर कुछ और पॉइंट्स ऐड कर देना। फॉर एग्जांपल मैंने ये वाली पार्टीशन करी थी, ज़ीरो से टू की हमने पार्टीशन करी थी, zero, zero point five, one, one point five, two. अगर मैं इसके बीच में एक पॉइंट और ऐड कर देती हूँ, zero, zero point five, zero point eight, one, एक, एक कर लो चाहे दो कर लो, एक और कर लेते हैं, one point three, one point five, two, तो ये क्या होगी इसकी रिफाइनमेंट। रिफाइनमेंट मतलब क्या होता है कि उसको और अच्छे से हमने, रिफाइनमेंट का मतलब हिंदी में क्या होता है, शुद्ध करना, यानी कि इसको हमने और अच्छे से बना दिया, इसमें हमने दो पॉइंट्स ऐड कर दिए तो वो रिफाइन हो गई, ठीक है। तो रिफाइनमेंट क्या होती है, एक पार्टीशन है P और उसके अंदर कोई और एक्स्ट्रा पॉइंट्स ऐड करना, जैसे ये पार्टीशन P थी, इसके अंदर हमने एक extra point xi R add कर दिया तो ये P dash मिली, तो ये P dash क्या हो जाएगी, P की रिफाइनमेंट हो जाएगी, ठीक है। यहाँ तक अब देखो ये यहाँ से ऑब्वियसली दिख रहा है कि P कहाँ कंटेंड है, P dash में, यानी कि हर एक पार्टीशन अपनी रिफाइनमेंट में कंटेंड होगी ही होगी। और अगर एक इंटरवल की हम दो पार्टीशन ले रहे हैं P1 P2, क्योंकि हमें पता है कि इंटरवल की इन्फानाइट पार्टीशंस हो सकती हैं, तो अगर हम एक इंटरवल की दो पार्टीशन ले रहे हैं P1 P2, ठीक है? तो P1 और P2 दोनों क्या बनेंगे? P1 union P P two के सबसेट्स बनेंगे। तो P star that is P one union P two is called common refinement of P one union P two ठीक है? अब यहाँ तक हो गया। अब जब भी हम ये इंटरवल्स की बात कर रहे हैं इंटरवल अगर मैं जनरली लेके चलूँ क्लोज्ड इंटरवल ए बी लेके चलते हैं, ठीक है? इसकी मैंने पार्टीशन बनाई पी कहाँ से शुरू है? ए से शुरू है। ए को मैंने नाम दे दिया X naught then X one then X two up to so on एक पॉइंट आया बीच में एक्स आर माइनस वन एक और पॉइंट आया एक्स आर फिर अप टू सोन एक पॉइंट आया X N minus one then X N last point है, उसको बी नाम दे दिया is equals to आपके पास ये बन गई एक पार्टीशन इस पार्टीशन के इंटरवल सब इंटरवल देखो। पहला सब इंटरवल I one क्या है? X naught to X one दूसरा sub interval I two that is X one to X two ठीक है? तीसरा सब इंटरवल आपके पास कितना है? I three I three आपके पास सब इंटरवल कितना बन जाएगा? X naught to X one sorry X two to X three then X four to X five और आपके पास आरथ सब इंटरवल बना X R minus one to X R और एनथ हमने ले लिया I nth X N minus one to X N ठीक है? अब देखो ये इंटरवल्स हैं सारे के सारे। इंटरवल्स में जैसे कि हमने सीक्वेंस एंड सीरीज़ में भी पढ़ा था, अब इंटरवल कैसा होता है? बाउंडेड होता है। बाउंडेड मीन्स उसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड भी एग्जिस्ट करता है, उसका लीस्ट अपर बाउंड भी एग्जिस्ट करता है। ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड से पता है ना? ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड मीन्स जितने भी लोअर बाउंड्स हैं उनमें सबसे बड़ा, और लीस्ट अपर बाउंड मीन्स जितने भी अपर बाउंड्स हैं उनमें सबसे छोटा। अब क्योंकि I one एक इंटरवल है तो इसका क्या होगा? ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड भी होगा। इंटरवल तो बाउंडेड होता है, क्लोज्ड है, ठीक है, तो इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड भी होगा, इसका लीस्ट अपर बाउंड भी होगा। सपोज कर लो कि एक पॉइंट है एम वन जो इसका क्या है, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है, और एक है कैपिटल एम वन जो इसका लीस्ट अपर बाउंड है। सिमिलरली ये भी एक इंटरवल है, इंटरवल है तो बाउंडेड होगा, तो ले लो M two be its greatest lower bound and M capital M two is its least upper bound, ठीक है, यहाँ तक। ऐसे ही अगर मैं आरथ पे चलूँ, in general M R be its greatest lower bound and capital M R be its least upper bound. Nth पे जाएं तो क्या होगा, M N be its greatest lower bound and capital M N be its least upper bound, ठीक है। ये बात समझ आए, क्योंकि सब इंटरवल्स हैं, सब इंटरवल्स और क्लोज्ड सब इंटरवल्स हैं तो ये बाउंडेड हैं, इनके पास ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड भी होगा, इनके पास लीस्ट अपर बाउंड भी होगा। तो हम जनरल I R interval की बात करेंगे, ठीक है। तो मैंने क्या ले लिया, I R का जो है M R greatest lower bound है, ठीक है, और कैपिटल एम आर आपके पास लीस्ट अपर बाउंड है। अब देखो अगर मैं पूरे के पूरे इंटरवल की बात करूँ ए बी की, पूरे इंटरवल ये भी तो क्लोज्ड है, क्लोज्ड भी और बाउंडेड भी है। क्लोज्ड और बाउंडेड है मीन्स इसका भी कोई ना कोई लीस्ट अपर बाउंड और ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड होगा। तो सपोज कर लो कि स्मॉल एम, क्योंकि हमने यहाँ डिस्टिंक्ट वैल्यूज़ लेनी है, डिस्टिंक्ट नंबर्स लेने हैं, इसमें सपोज कर लिया स्मॉल एम इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड है और कैपिटल एम इसका लीस्ट अपर बाउंड है, ठीक है। अब ये बात तो आपको पता ही है कि जो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड होता है वो छोटा होता है लीस्ट अपर बाउंड से, ठीक है। ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड आपका स्मॉल एम, यहाँ कैपिटल एम, तो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड इस छोटा होता है आपके पास लीस्ट अपर बाउंड से। अब देखो अगर हम बात करें इस एम आर की और इसके कैपिटल एम आर, अब ये वाला इंटरवल कहाँ है, इसके बीच में कहीं ना कहीं पड़ा है X R minus one and X R, तो इसका जो लोअर बाउंड होगा वो कहीं ना कहीं यहाँ होगा स्मॉल एम आर, और अपर बाउंड कहीं ना कहीं यहाँ होगा कैपिटल एम आर। तो अगर इंटरवल के हिसाब से देखें मीन्स ये वाला पड़ा है, ये पड़ा है स्मॉल एम ए बी के लिए ए बी, और ये पड़ा है इसका capital M, that is greatest lower bound least upper bound. अब इसमें इंटरवल है बीच में एक्स आर माइनस वन और एक्स आर, ठीक है। इसका ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड हमारे पास है स्मॉल एम आर, जैसा कि हमने यहाँ डिनोट किया है, और इसका लीस्ट अपर बाउंड है कैपिटल एम आर। तो यहाँ से आपको क्या दिख रहा है, आपको दिख रहा है कि स्मॉल एम जो है छोटा है स्मॉल एम आर से, और ये स्मॉल एम आर जो है छोटा है कैपिटल एम आर से, और कैपिटल एम आर जो है छोटा है कैपिटल एम से, ठीक है। यहाँ तक समझ में आई। अब आपके पास छोटा हो सकता है और इक्वल भी हो सकता है, क्योंकि बीच वाला इंटरवल है, हमें नहीं पता ये क्या पता इक्वल टू ए बी ही हो जाए, ठीक है। यहाँ तक तो ये वाली चीज़ आपके पास आ गई कि small m is less than equals to small m r less than equals to आपके पास F x less than equals to capital M R less than equals to M for r is equal to one two up to n. सारे इंटरवल्स के लिए जितने भी आपके पास इंटरवल हैं, सब इंटरवल बने हैं, उन सब के लिए ये कंडीशन होल्ड हो गई, ठीक है। अब आपने क्या करना है, जितने भी ये ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड्स हैं इनको इनके लेंथ से मल्टीप्लाई कर दो। अब यहाँ से लेंथ क्या बनेगी, X one minus X naught length बनेगी, इसको नाम दे दिया हमने डेल्टा वन, ठीक है। तो इसको जितने, और यहाँ से लेंथ क्या बनेगी, X three minus X two, इसको नाम दे दिया हमने डेल्टा टू। तो जितने भी ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड्स हैं उनको उनकी लेंथ से मल्टीप्लाई कर दो। स्मॉल एम वन को मल्टीप्लाई कर दो डेल्टा एन वन से, स्मॉल एम टू को मल्टीप्लाई कर दो डेल्टा टू से, up to so on, small M R को मल्टीप्लाई कर दो डेल्टा आर से, ठीक है। और ये जितने भी आपके पास आएंगे इन सबको कर दो सम, ठीक है। इसको इन जनरल अगर हम सम की फॉर्म में लिखें, समेशन की फॉर्म में, तो इसको कैसे लिख सकते हैं, इसको लिख सकते हैं summation r is equals to one to n M R delta R ठीक। सिमिलरली जो आपके पास ये लीस्ट अपर बाउंड्स हैं, इनके लिए भी कर लो। लीस्ट अपर बाउंड को मल्टीप्लाई कर लो लेंथ से, फिर दूसरे सब इंटरवल के लीस्ट अपर बाउंड को मल्टीप्लाई कर लो लेंथ से, up to so on rth least upper bound को मल्टीप्लाई कर लो लेंथ से। तो इसको समेशन की फॉर्म में लिखें तो ये क्या बनेगा, R is equals to one to N capital M R delta R. ठीक है, यहाँ तक देखो ये सिर्फ यही काम किया है, आर को वेरी कराते जाएँगे आपको यही चीज़ मिलती जाएगी। तो ये जो आपके पास आया है इसको बोलते हैं lower sum, that is L of F P, यानी कि पी पार्टीशन के कॉरेस्पॉन्डिंग एफ फंक्शन का ये है लोअर सम। इसको बोलते हैं U F P, that is P partition के कॉरेस्पॉन्डिंग एफ फंक्शन का अपर सम। ठीक है, यहाँ तक अब हमारे पास लोअर सम और अपर सम आ गया। लोअर सम और अपर सम के बाद हमें क्या करना है, इनका लेना है। अब देखो लोअर सम और अपर सम है, ये एक पार्टीशन पी के कॉरेस्पॉन्डिंग है, तो इन लोअर सम्स में भी आपके पास क्या होगा, कोई ना कोई छोटा भी होगा और कोई ना कोई बड़ा भी होगा। ठीक है, तो जो ये लोअर सम्स होते हैं एल ऑफ एफ पी, इसमें से आप क्या करो, इन लोअर सम्स का लीस्ट अपर बाउंड उठा लो, यानी कि इन लोअर सम्स के अपर बाउंड में से सबसे लीस्ट वाला उठा लो। ठीक है, और जो ये अपर सम है, अपर सम, इनका क्या करो, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड उठा लो। ठीक है, जो लोअर सम्स हैं उनका least upper bound L L से याद रख लेना, और जो अपर सम है उनका उठा लो ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड। ठीक, तो ये जो बनेगा least upper bound of L of F P, इसको आप लिखोगे integral a to B F D x. ठीक, this is least upper bound of lower sums, इसको आप लिखोगे ये। ठीक है, integral a bar B F D x. ठीक है, यहाँ तक। अब आपके पास जो गिवन है अपर सम्स का greatest lower bound, upper sum के ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड को आप कैसे लिखोगे, integral a to B bar F D x. ठीक, तो आपने दो चीज़ें निकाली। सबसे पहले तो आपको लीस्ट, इनका लोअर सम निकालना है, उन लोअर सम का लीस्ट अपर बाउंड लेना है, एल एल से याद रख लो। अपर सम निकालना है, अपर सम का ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड निकालना है। Least upper bound of lower sums को आप लिखोगे ऐसे, सिर्फ एक नोटेशन है, lower integral a to B F D x, a to B bar F D x. ये लोअर इंटीग्रल है, ये अपर इंटीग्रल है। लोअर सम के corresponding lower integral, upper sum के कॉरेस्पॉन्डिंग अपर इंटीग्रल। ठीक, अब जब ये दोनों इंटीग्रल्स आपस में इक्वल हो जाते हैं, ठीक, जब ये दोनों इंटीग्रल्स आपस में इक्वल हो जाएँ और इक्वल हो जाएँ total integral a to B F D x के, तब हम क्या कहेंगे, फंक्शन हमारा कैसा है, इंटीग्रेबल फंक्शन है। ठीक है, तो ये आपका बेसिक था, यहाँ तक आपको समझ आ गया।
जो लोअर सम्स के कॉरेस्पॉन्डिंग आया है लोअर इंटीग्रल, अपर सम्स के कॉरेस्पॉन्डिंग आया है अपर इंटीग्रल। अगर ये lower integral equals to upper upper integral हो जाए और इक्वल्स टू हो जाए integral a to b f d x, then we can say that the function f is integrable. ठीक है, अब एक दो थ्योरम्स आपने जो फर्स्ट एक्सरसाइज है इसमें सबने पढ़ ली है कि जो लोअर सम होता है किसी भी पार्टीशन का वो कभी भी अपर सम से बड़ा नहीं हो सकता। लोअर सम हमेशा क्या रहेगा, अपर सम से छोटा रहेगा। Lower sum of a partition P is always less than upper sum of partition P. अब ये तो थोड़ा सा बेसिक था जो हमने इस वीडियो में किया। अब एक्सरसाइज 1.1 आप लोगों की हो चुकी है, हम एक्सरसाइज 1.2 से शुरू करते हैं। एक्सरसाइज 1.2 में हमारे पास पहली थ्योरम है, let f be a bounded function. F एक बाउंडेड फंक्शन है क्लोज्ड इंटरवल ए बी पे। Then आपको प्रूव करना है कि जो लोअर इंटीग्रल होता है वो लेस देन इक्वल टू होगा अपर इंटीग्रल के। ठीक है, अब लोअर इंटीग्रल को लेस देन इक्वल्स टू दिखाना है अपर इंटीग्रल से। अब क्योंकि फंक्शन बाउंडेड गिवन है और इंटरवल गिवन है क्लोज्ड इंटरवल ए बी, क्या करो, आपको तो पता है कि एक इंटरवल के आपके पास इन्फिनाइट नंबर ऑफ पार्टीशन हो सकते हैं, तो हमने यहाँ से सिर्फ दो पार्टीशन चूज़ कर ली, पी वन और पी टू। पी वन और पी टू हमने दो पार्टीशन ले ली। ठीक है, अब देखो हमें ये भी पता है कि अगर पी वन और पी टू दो पार्टीशन हैं क्लोज्ड इंटरवल ए बी के, हमें पता है कि किसी भी पार्टीशन का लोअर सम यानी कि L of f P one आपके पास कभी भी अपर सम से बड़ा नहीं हो सकता कि U F f P one. ठीक है, और L of f P two is less than always f P two, यानी कि पी वन का लोअर सम और पी टू का लोअर सम हमेशा अपर सम से छोटा रहेगा। लेकिन अगर देखें तो अगर पी वन का लोअर सम भी है तो वो पी टू के भी लोअर सम, अपर सम से छोटा रहेगा, means L of f P one is less than U of f P two. अब क्योंकि पी वन और पी टू दो अलग अलग पार्टीशंस हैं तो हम क्या करते हैं, एक पार्टीशन को फिक्स रख देते हैं। हमने पी टू को फिक्स कर दिया और क्या करते हैं, फिक्स रखने के बाद जितने भी ये लोअर सम्स हैं इन लोअर सम्स का लीस्ट अपर बाउंड ले लेते हैं। ठीक है, लोअर सम का लीस्ट अपर बाउंड क्यों लेंगे, क्योंकि हमें क्या जाना है, लोअर इंटीग्रल पे जाना है। ठीक है, तो लोअर सम्स का हम क्या कर लेते हैं, लीस्ट अपर बाउंड। जैसे ही हम लोअर सम्स का लीस्ट अपर बाउंड लेंगे, L of f P one ये किससे लेस है, यू एफ पी टू से। ठीक है, तो ये क्या बन जाएगा, lower integral, lower integral a to b f d x बन जाएगा। This is less than equals to U f P two. ठीक है, यहाँ तक लेस देन इक्वल्स टू। अब क्योंकि हमने पी वन, पी टू को फिक्स किया था, अब दूसरी बारी में क्या करते हैं, पी वन पार्टीशन को फिक्स कर देते हैं। अब पी टू वाली जितनी भी पार्टीशंस हैं उनके अपर सम्स का क्या ले लेते हैं, ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड ले लेते हैं। ठीक है, तो यहाँ से हमने इसको तो फिक्स कर दिया, इस पर तो कोई फ़र्क पड़ेगा ही नहीं क्योंकि फिक्स है। यहाँ से ग्रेटेस्ट लोअर बाउंड लेंगे तो ये यू एफ पी टू बन जाएगा, ठीक है। और ये क्या होता है? अपर इंटीग्रल, दैट इज यहाँ से क्या आ गया, integral a to b f d x is less than equals to upper integral f d x, और यही हमें प्रूव करना है, ठीक है, less than equals to upper integral f d x, ये वाली चीज़ हमें प्रूव करनी थी, ठीक है। तो आज के लिए इतना सफिशियंट है, कल हम करेंगे डार्बॉक्स थ्योरम। Thank you.